हम प्रिपेर करेंगे M520, Oxalic acid solution, तो solution को प्रिपेर करने हैं, फर्स्ट आने पता होना चाहिके Oxalic acid का formula क्या है, तो प्रेटा Oxalic acid क्या होता है, तो COOH, COOH, dot 2H2O, ठीक है, यह है Oxalic acid का formula, रहें, इसका जोग हम बात करें, मोलर मास की, तो मोलर मास इसका निकल के आता है, 126, ओके, तो अभी आप लगा है कि है formula, calculation का formula क्या है, कि हमें कितना volume प्रिप्टेर करना यहां पर, कि अगर हम 250 ml में करें, कितना ml में, 250 ml में प्रिप्टेर करें, that means, volume कितना हो गया, 250, molecular यहां पर जो मास दिया है, molecular मास इसका वो कितना है, 126, ठीक है, अच्छा, यहां पर हमारा पास, जो m का value है, वो कितना है, m by 20 का मतला 1 by 20, so हमें पहले क्या calculate करना है, कि हां पर wb कितना है, so wb तो calculate करने के लिए formula क्या है, wb equal to, यह मुझाय का अपका, 1 by 20 into 1000, उपर में क्या लिखना है, volume into और मुझाय का अपका, m, so यह है formula, right, so formula value को put कर देते हैं, volume कितना बिटा, 250, molar मास कितना, 126, divide इस से करोगे, 20 into 1000, so 00 गटेजरी कितना time, 4 time, ठीक है, इसको कर अब calculate करोगे, so कितना 1.57, यह कितना कितना चेकर बिटा, gram है, so first हमें measurement करना होगा, 1.57 gram, और से से बिटा, और से ली इसी, और सको डिजर लुका माना है, 250 ml, बादर में, बादर में, okay, बादर में, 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 कर तो अइन चेंट करना है। terima रोड़ करना है। उसके वाद हमें जितना रिकवर्मेंट होगा, तक मेकप करना है पूरे वाटरों में अच्छे से इसको डिजॉल्व करना है अच्छे से इसको डिजॉल्व हो जुके है अभी हम हम तो अभी हम 250 ml तक इसको हूँ वाटर से हैश अच्छे डीग वाटरों में अच्छे से याटर वाटरों Mmm